बनाए अपने यादगार पलों को और भी खास कनया वाटिका के साथ बालाजी मंदर के पास बड़ा बजार से मात्र दो मिनिट की दूरी पर कहते हैं आवश्यक्ता अविश्कार की जननी है हमारे देश में कई लोगों ने साधन हींता के चलते या फिर अपने जुनूर के बल पर ऐसे कई उपकरण तयार किये हैं जिनका उप्योग बड़े पैमाने पर होता है और वे किसी भी नामी कमपनी द्वारा तैयार किये गए उपकरणों की तुला में काफी सस्ते पड़ते हैं ऐसे ही मद्प्रदेश के एक किसान ने जुगाड से घर पर ही खेतों में खाट डालने वाली एक ऐसी मशीन का इज़ात किया है जिससे किसान को कई फायदे हो रहे हैं राइसेन के अब्दुल्ला गंज ब्लॉक के ग्राम पंचय तमोट लंका टोला में रहने वाले ग्यारभी कक्षा पास विरोध कुश्वाहा ने खाट डालने वाली देशी जुगाड मशीन बनाई है इस मशीन को बनाने में उसे मात्र तीन सो रुपेम का खर्चा आया किसान ने बताया कि हाट से खाट डालने में पत्तियों पर गिर जाती थी जिससे फसल की पत्तियां गल जाती थी साथी खाट की भी अब इससे बचत हो रही है तो यह था फस्लों में बहुत दिक्क्त होती डालने में तो इसके लिए हमने ये मसीन का थोड़ा बुकारा है अविश्कार सा किस टाइब किस टाइब किस टालने में क्या छीच के डालते थे तो फसलों उपर गिर जाती थी तो वहां पर यूरिया लगने से अपने पत्ते जल जाते थे फसल के इस वाजे से इसको बनाना पड़ा तो वह तो एसा है कि परेशानी आती हैं तो सुझाब भी अपने आप आने लगते हैं इस वाजे से तो कैसे बनाई ये मसीन क्या क्या इसमसामगरी लगी है इसमें सामगरी यह है कि अपना यह जो आप देख रहे हैं यह अपने पत्ती बाले बाटरॉम का एमपूलर है और यह ह से अपने कुपे में इसको कर लिया है चुंगी भी लगाई लगाया ताकि उसमें खाद आसानी से निकल सके बाहर तो अब इससे किस तरह को फाइदा है फसलों को फाइदा क्या खाट डालने में जल्दी हो जाती है और फसलों पर अपना एक्ट्रा खाट भी नहीं गरता कह सब्सक्राइब करें जाता है इसमें कुछ लागत आई यह खर्चा क्या है खर्चा तो मिनीमम यह 300-400 का आया होगा लगभग बस बस अब जो टाइमिंग है आपकी कितने टाइमिंग बच रही फसलों को लेकर यह माली जी टाइमिंग क्या जहां दो दिन का काम एक दुफेर हो रहा है मतलब यह मालो के 24 घंटे का काम तीन चार घंटे में हो रहा है हां और जो फसल जो खाद है आपका कितना नुक्सान होता था उसमें भी कितना फायदा होगा लगभग बस रही है अब दो दिन में अपने दो लेबर बच रही है तो पांस दुनी एक हजार रुपे वो फायदा हो गया है कि देशी जुगार देखी जो की बहुत ही अच्छी है देखी कैसी है बहुत अच्छी बहुत अच्छी चलती है क्या क्या सहुलियत होती है उस्वलियत है ना तो कमर दुखती नोन ना पढ़ता ना पेड़ को उपर गए तक रहाता है तो आप अपने बनवाई कि यह मस्था है अभी नहीं अच्छा आप अब बनवाई नहीं होता है आप यह से पिरेंगे अच्छी इस जुगाड़ वाली मशीन को लेकर वहां के क्रसी विस्तार अधिकारी डियेस भदोरिया ने भी इसकी सराहना की है निश्चित रूप से ये तामोट ग्राम का जो हमारा किसान है इसके द्वारा ये जो नई तकनीक से यूरिया डालने की ये जो यंत्र इजाद की गई है ये किसानों के हित में बहुत लाबदायक है क्योंकि इसकी लागत बहुत कम है दूसरा सबसे बड़ा फाइदा इसमे ये है कि अगर सबजी लगाता है किसान तो उसमें हाद से यूरिया डालते हैं और यूरिया वहीं प्लेस्मेंट होता है जहां एक्शूल में होना चाहिए इससे यूरिया की बरबादी भी नहीं होती है और लागत भी कम है यंत्र की और अगर ये अच्छा काम करता है तो आ सागा टीवी नियूज के लिए बेगम गंज से उत्तम सिंग ठाकूर की रिपोर्ट कई सुविदाओं सहित नाम मात्र के शुल्क पर उपलब्ध है तो संपर्क करें मनी सोनी हमारा नमबर है 9754708888